हे गाइस, इस वीडियो में बात करेंगे Mongoose के बारे में, जो कि है O D M library. अब इसका फुल फॉर्म मैंने दो लिखे हैं, ऑब्जेक्ट डॉक्यूमेंट मैपिंग लाइब्रेरी या फिर ऑब्जेक्ट डेटा मॉडलिंग लाइब्रेरी। ये दो इसलिए लिखे हैं क्योंकि अलग अलग जगह पे आपको दोनों में से कोई एक देखने को मिल जाते हैं, लेकिन जब भी आप NoSQL की बात करते हैं तो अक्सर ये ऑब्जेक्ट डॉक्यूमेंट मैपिंग लाइब्रेरी ही दिखता है। अब इसको समझते हैं कि है क्या O D M. इससे पहले एक चीज़ समझते हैं O R M. O R M का फुल फॉर्म क्या होता है? Object relation mapping. और ये चीज़ आपको कहाँ देखने को मिला था? जब हम सिक्वलाइज यूज़ कर रहे थे। और ये सिक्वलाइज कौन सी लाइब्रेरी है आपको पता है, हम यूज़ कर रहे थे सिक्वल जब पढ़ रहे थे तब। यानी सिक्वल में हमारा क्या होता है, टेबल होता है। सारे डेटा कैसे देखते हैं? टेबल में, राइट, रो और कॉलम में हम डेटा देखते हैं। अब यहाँ पे कैसा है कि अगर आप जावास्क्रिप्ट पढ़ रहे हो या फिर कोई भी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग यूज़ कर रहे हो तो उस केस में हम यहाँ पे क्या देख रहे थे कि हमें इसके साथ इंटरेक्ट करने में थोड़ा मुश्किल हो रहा था। लेकिन जब हम सिक्वलाइज यूज़ कर रहे थे तब इसने क्या किया, इस टेबल को उठा के इसने कन्वर्ट कर दिया ऑब्जेक्ट में, यानी इस डेटा को इसने मैप कर दिया ऑब्जेक्ट में। और क्योंकि हम ऑलरेडी जावास्क्रिप्ट में है या ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में है तो हम इस ऑब्जेक्ट के साथ इजीली इंटरेक्ट कर पा रहे थे, यानी कि डेटा को मैप कर दिया ऑब्जेक्ट में। ये था ओ आर एम। अब बात करेंगे O D M के बारे में। O D M mostly use करते हैं NoSQL. NoSQL मतलब जहाँ पे हमारा डेटा डॉक्यूमेंट में होता है, यानी अब यहाँ पे हम डॉक्यूमेंट यूज़ कर रहे हैं। आपको याद होगा MongoDB में जस्ट अभी देख रहे थे name, age, email, right, key value pair में रहते हैं। इसका डेटा टाइप कुछ भी हो सकता है, यानी जो भी एरे, ऑब्जेक्ट या फिर ऑब्जेक्ट आईडी जैसा हम देख रहे थे। अब कैसा है कि ये जो डेटा किस फॉर्मेट में होता है, बीसन फॉर्मेट में, ठीक है, यानी जेसन फॉर्मेट में होता है। अब यहाँ पे O D M क्या करेगा, इसको कन्वर्ट करेगा ऑब्जेक्ट में, ठीक है, और फिर ये हम क्या कर सकते हैं, जावास्क्रिप्ट के साथ इससे इंटरेक्ट कर सकते हैं, यानी ये काम वही कर रहा है, लेकिन इस केस में क्या, NoSQL. अब इसका फ़ायदा क्या है, ये क्या क्या चीज़ प्रोवाइड करता है। एक तो ये स्कीमा प्रोवाइड करता है। आप बोलेंगे स्कीमा क्यों चाहिए आप, क्योंकि ऑलरेडी हम अभी पढ़ रहे थे कि MongoDB में बेनिफिट है स्कीमा नहीं यूज़ करने के लिए, ताकि आप किसी तरह का भी डेटा यूज़ कर इंसर्ट कर सकते हो, मेंटेन कर सकते हो, यानी फ्लेक्सिबल है। फिर आप स्कीमा क्यों इंट्रोड्यूस कर रहे हो? स्कीमा इसलिए इंट्रोड्यूस कर रहे हैं क्योंकि अगर आप चाहते हो कि आपका कोड क्लीन हो, राइट, ईजी टू मेंटेन हो, यानी एक स्ट्रक्चर फॉलो करे, वैलिडेशन फॉलो करे, तो वहाँ पे हम स्कीमा यूज़ करेंगे, क्योंकि बिना इसका होगा नहीं, राइट। तो आपको बेनिफिट देता है वो, लेकिन ये हंड्रेड परसेंट ऑप्शनल है। आप चाहे तो MongoDB का ड्राइवर यूज़ कर सकते हैं, राइट, जो अभी तक हम यूज़ करते आए हैं। अभी जो यूज़ कर रखे हैं ड्राइवर है, राइट। अगर आपको कोड में देखोगे तो हम इंपोर्ट कर रहे हैं हर जगह। एग्जांपल हम ले लेते हैं मॉडल में, तो ये जो इंपोर्ट कर रहे हैं ऊपर क्या है, ये ड्राइवर ही तो है। लेकिन अब हम यूज़ करेंगे Mongoose, और इसका बेनिफिट क्या, आप मोस्टली क्या Mongoose करता क्या है, Mongoose simplifies the process of working with MongoDB by providing an additional layer of abstraction and features, ठीक है, यानी MongoDB के ऊपर टॉप ऑफ the एक लेयर ऐड कर देता है, या फिर आप बोल सकते हो बहुत सारे फीचर्स ऐड कर देता है जो हम यूज़ कर सकते हैं, राइट। Let's say आपको कॉम्प्लेक्स क्वेरी रन करना है, या फिर आप डेटा वैलिडेशन करना चाहते हैं जो कि हम आगे देखने वाले हैं। Let's say आपको मिडिलवेयर या हुक्स के साथ इंटरेक्ट करना है, या किसी तरह का Relationship पॉपुलेट करना है, और इसका सबसे बेनिफिट है कि आपका कोड रीयूजेबल हो सकता है, ऑर्गेनाइज हो सकता है। तो ये सारा बेनिफिट है जो कि हम देखने वाले।
कि ये कैसे करेंगे। तो स्टार्ट करेंगे पहले कनेक्शन Create करना Mongoose use करके। उससे पहले हमें Mongoose को इंस्टॉल करना पड़ेगा, जो कि हम नेक्स्ट करने वाले हैं। सो, सबसे पहला स्टेप ये है कि इस पैकेज को इंस्टॉल करना पड़ेगा। इसके लिए अपने को टर्मिनल क्विट कर रहे हैं और एन पी एम इंस्टॉल, मैं इसको जूम कर देता हूँ और आपको टाइप करना हाइफन हाइफन सेव और फिर Mongoose, ठीक है। N P M install hyphen hyphen save Mongoose, इसको हिट करेंगे, इंस्टॉल होने देते हैं। और एक बार जब इंस्टॉल हो जाए तो आप इसको वेरीफाई कर सकते हो पैकेज डॉट जेसन में। और ये देखिए Mongoose आ चुका है, वर्जन क्या यूज़ हो रहा है सेवन पॉइंट टू पॉइंट थ्री। इसके साथ आप इसके डॉक्यूमेंटेशन को भी एक्सप्लोर कर सकते हैं कि कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे आपको कनेक्ट करना है। So the next step is to connect our database through Mongoose. इसके लिए हमें कहाँ पे जाना पड़ेगा, एक बार हम D B dot J S देख लेते हैं जहाँ पे हमारा पूरा कनेक्शन है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने जितने भी कोड लिखे ये सब किस लिए है, ताकि मैं अपने डेटाबेस को मैनेज कर सकूँ। लेकिन अगर आप Mongoose use कर रहे हैं तो आपको इतनी कोड लिखने की ज़रूरत नहीं। यहाँ पे मैं मेक श्योर कर रहा हूँ कि मैं सेम कनेक्शन इंस्टेंस यूज़ करूँ throughout the project, right. लेकिन ये जो भी चीज़ है सब एज अ Mongoose में इनबिल्ट है एज अ यूटिलिटी, तो उसको हम यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, ऐप डॉट जे एस में जाना है और ये जो था लॉजिक ये किसके रिगार्डिंग था, अपना MongoDB driver के रिगार्डिंग। अब हम यूज़ करने वाले हैं Mongoose, तो मैं यहाँ पे रिक्वायर कर लेता हूँ कॉन्स्ट Mongoose require और यहाँ पे आप उस पैकेज का नाम जो कि जस्ट हमने इंस्टॉल किया लोकली, ठीक है। और मैं जूम कर देता हूँ। अब यहाँ पे जाएंगे, ठीक है। यहाँ चीज़ जो मोंगो कनेक्ट आ रहा है ये कहाँ से आ रहा है, ये हमारे D B dot J S से आ रहा है मोंगो कनेक्ट। अब हमें ये यूज़ करने की ज़रूरत नहीं, हम सीधा Mongoose को यूज़ कर सकते हैं। सो Mongoose डॉट कनेक्ट, ठीक है। और ये कनेक्ट क्या रिटर्न करता है, प्रॉमिस। सो then, और इसको हैंडल करने के लिए एरर कैच, ठीक है। अब कनेक्ट में क्या पास करना है, इसको मैं नेक्स्ट लाइन में कर देता हूँ, काइंड ऑफ लगेगा मैं चेंज कर रहा, तो इसको मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ। अब इस कनेक्ट में क्या पास करना है, यहाँ पे अपने को स्ट्रिंग पास करनी है जो कि यू आर एल रहेगी। ये यू आर एल कौन सी है, एग्जैक्टली वही चीज़ जो अब तक हम MongoDB के वक्त यूज़ कर रहे थे। तो यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूँगा, ठीक है। और जब यहाँ पे अपना सक्सेस कनेक्शन हो जाएगा दिन ब्लॉक में, और अगर नहीं हुआ तो एरर, यहाँ पे console dot log error in connection, और फिर मैं यहाँ पे एरर को प्रिंट कर रहा हूँ। और फिर मैं क्या करूँगा, इस यहाँ पे मैं कॉल कर सकता हूँ ऐप डॉट लिसन, ताकि अपना सर्वर यहाँ से स्टार्ट हो जाए जब एक बार डेटाबेस कनेक्टेड हो जाए। यहाँ पे बस मैं मेक श्योर कर रहा हूँ कि हमारा Mongoose database के साथ कनेक्टेड हो जब हमारा एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहा है, ताकि आप डेटाबेस के रिगार्डिंग सारे ऑपरेशन परफॉर्म कर पाओ। और यहाँ पे साथ में मैं मैसेज भी प्रिंट कर देता हूँ कनेक्टेड टू Mongoose, ठीक है, ताकि हमें पता चले हमारा डेटाबेस कनेक्ट हो चुका है। इसको वेरीफाई करने के लिए हमें अपने एप्लीकेशन को स्टार्ट करना पड़ेगा using N P M start.
और यहाँ पे आप देख सकते हो कनेक्टेड टू Mongoose, यानी कि ये कनेक्ट हो चुका और ये सही से काम भी कर रहा है। अब हम क्या कर सकते, आप सोच रहे हो कि जैसे हमने D B dot J S में कनेक्शन को स्टोर कर रहे थे ताकि हर जगह यूज़ कर पाए इंपोर्ट करके, हम यहाँ पे क्यों नहीं कर रहे। यहाँ पे Mongoose के ऊपर जो आप कनेक्ट मेथड कॉल कर रहे हैं, ये क्या कर रहा है, कनेक्शन Create कर रहा है, साथ ही साथ ये ये भी मेक श्योर कर रहा है कि आप एक ही connection throughout the project use करें। इसका मतलब हर एक डेटाबेस ऑपरेशन के लिए ये एक नया कनेक्शन नहीं बनाएगा, ये उसी कनेक्शन को रिप्रेजेंट करेगा जो हमारे डेटाबेस के साथ कनेक्टेड है, और हमें बस Mongoose package को यूज़ करना है। सो, एक बार कनेक्शन एस्टेब्लिश हो गया, उसके बाद हमारा नेक्स्ट टास्क क्या होगा, जो हमने कोड लिखा मॉडल्स के अंदर नोट डॉट जे एस से यूज़र डॉट जे एस, इसको एडजस्ट करना पड़ेगा अकॉर्डिंग टू हमारा Mongoose, क्योंकि मोस्टली Mongoose में हम क्या करते हैं, हमारा मेन फोकस होता है डेटा मॉडलिंग के ऊपर कि हमारा डेटा कैसा दिखेगा, ना कि हम कौन सा लॉजिक यूज़ करेंगे डेटाबेस के साथ इंटरेक्ट करने के लिए। सो, अब हम डेटा मॉडलिंग करेंगे। तो अभी तक जो भी हमने यहाँ पे लिखा है ये सब कोड अब काम नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पे क्योंकि उस वक्त हम MongoDB driver use कर रहे थे और अब हम यूज़ करेंगे Mongoose। तो अभी हम Node.js में काम करेंगे और इस कोड को हम कमेंट कर देते हैं ताकि बाद में रेफ़र कर पाएँ, और इसको मैं नीचे भेज देता हूँ। पहला स्टेप है Mongoose को इंपोर्ट करना, जस्ट हमने इंस्टॉल किया। So Mongoose equal to require syntax के साथ Mongoose import कर लिए। इसके बाद इसी Mongoose के ऊपर हम कॉल करेंगे स्कीमा, इसको असाइन कर लेंगे एक वेरिएबल में सेम नाम से। इसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा, इसके बाद मैं क्या करूँगा, मुझे स्कीमा बनानी है तो मैं नाम दूंगा नोट स्कीमा और न्यू स्कीमा लिख दूंगा, ठीक है। इसमें मैं ऑब्जेक्ट पास करूँगा। अब यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ कि मेरा जो नोट है वो कैसा दिखेगा, ठीक है, उसका स्ट्रक्चर डिफाइन कर रहा हूँ। और जैसा कि हमने बात किया था कि MongoDB में हम स्कीमा नहीं डिफाइन करते, नहीं ज़रूरत पड़ती, लेकिन हम Mongoose use कर रहे हैं। अगर आप MongoDB driver use कर रहे हैं तो अभी भी ये स्कीमा हंड्रेड परसेंट ऑप्शनल है, लेकिन क्योंकि हम Mongoose use कर रहे हैं तो हमें बताना पड़ेगा कि हमारे डेटा का स्ट्रक्चर क्या है, ताकि हम अपने डेटा पे काम कर पाए। तो इसके लिए हम यहाँ पे स्कीमा बनाएंगे जिसके ऊपर हमें बाद में एडवांटेज मिलेगा। तो स्टार्ट करेंगे, यहाँ पे एक बार देख लेते हैं मेरे पास क्या था। आईडी ऑटोमेटिक MongoDB generate कर देता है तो इसके लिए मैं नहीं चाहिए, लेकिन title, description, image U R L, status, user I D बाद में इंसर्ट करेंगे। तो पहले चाहिए टाइटल, ठीक है, और ये टाइटल हमारा कैसा रहेगा, स्ट्रिंग। इसको ज़्यादा समझने के लिए आप इसका डॉक्यूमेंटेशन भी देख सकते हैं, आप देख सकते हैं स्कीमा कैसे डिफाइन करना है। यहाँ पे इन्होंने बताया, यहाँ पे आप देख सकते हो स्ट्रिंग पास हो रही है। अगर आपके पास एक्स्ट्रा कॉन्फ़िगरेशन है तो आप उसको ऑब्जेक्ट भी पास कर सकते हैं, जिसमें आपको ऑप्शन मिलेंगे मल्टीपल की वैल्यू रखने के लिए। तो मैं यहाँ पे स्ट्रिंग डायरेक्टली नहीं रखना चाहता, मैं यहाँ पे टाइप पास करूँगा और फिर मैं बता रहा कि स्ट्रिंग है। इसके साथ मैं ये भी बता पा रहा हूँ कि ये रिक्वायर्ड है और इसको मैं ट्रू कर रहा हूँ, काइंड ऑफ वैलिडेशन, ठीक है। और फिर नेक्स्ट जो है आप देख सकते हो उसके बाद डिस्क्रिप्शन, इमेज you R L है, तो एक एक करके आप इसको सबको सेट कर सकते हैं। इसका भी टाइप क्या रहेगा, स्ट्रिंग, और इसको भी रिक्वायर्ड ट्रू रख रहे हैं। इसके बाद इमेज you R L है हमारा, इसको मैं कॉपी कर दे रहा हूँ। ये भी आप चाहे तो यहाँ ऑप्शन रख सकते हो, ऑप्शनल इमेज you R L को, इसको कॉमा दे देते हैं। और लास्ट हमारा क्या स्टेटस, और यहाँ पे मैं पेस्ट कर दिया और ये हमारा बन गया नोट स्कीमा। तो ये हमारा काइंड ऑफ डेफिनेशन है कि हमारा नोट का स्ट्रक्चर क्या रहेगा, जैसे आपको यहाँ पे कंस्ट्रक्टर को देख के पता चल रहा है। नेक्स्ट क्या है, अभी हमारा स्कीमा रेडी है, अब हमें चाहिए मॉडल। तो इस स्कीमा को यूज़ करके मॉडल बनाएंगे, फिर उस मॉडल का ऑब्जेक्ट बना के through out the application use करेंगे। मॉडल डिफाइन करने के लिए या Create करने के लिए हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, पहले तो module dot exports equal to, और फिर हम क्या करेंगे, Mongoose के ऊपर मॉडल मेथड को कॉल करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे आपको पास करना है मॉडल का नाम, जैसे मैं यहाँ पे नोट पास करूँगा, एन कैपिटल है, ठीक है। और फिर उसके बाद यहाँ पे स्कीमा, ठीक है, इससे रिलेट करता है नोट स्कीमा, ठीक है। तो नोट स्कीमा, अब ये जो एंटिटी है मैं through out the application use कर पाऊँगा नोट नाम से। इसके बाद हम अपने पुराना डेटाबेस को Delete कर देते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे कंपास में जाऊँगा और नोट्स टेकिंग ऐप आपको टाइप करना पड़ेगा। Okay, user is not allowed, यहाँ से हम नहीं Delete कर सकते। इसके लिए मुझे अपने क्लाउड वाले यू आर एल पे जाना पड़ेगा, तो वेट करता हूँ। और एक बार जब ओपन हो जाए तो आप यहाँ से ब्राउज कलेक्शन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको डेटाबेस दिखेगा, यहाँ से भी ट्राई कर सकते हैं। आपको यहाँ पे एंटर करना है और ड्रॉप यहाँ पे Delete हो गया, आप देख सकते हैं डेटाबेस ज़ीरो कलेक्ट। इसके बाद हम अपने कंट्रोलर में जाते हैं नोट डॉट जे एस। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं इंपोर्ट कर रहा हूँ अपने मॉडल को, क्योंकि यहाँ से मैं एक्सपोर्ट कर रहा था यहाँ से, तो ये अभी भी काम करेगा नोट। और मैं यहाँ पर पोस्ट नोट कर रहा हूँ। सो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, न्यू नोट, और फिर मैं यहाँ पे पास कर रहा हूँ। अब हमारा मॉडल अलग है नोट, तो यहाँ पे जो डेटा पास कर रहा है इसका तरीका भी अलग होगा। तो मैं यहाँ डेटा कैसे पास करूँगा, as a single parameter, single argument. So मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे मुझे पास करना पड़ेगा ये सारी चीज़ें जो यहाँ पे कर रहे थे। तो टाइटल, उसके बाद टाइटल, डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन, तो जो भी हमने यहाँ डिफाइन किया स्कीमा में वो सब करने पड़ेंगे। इमेज you R L, status, यहाँ पे ऑर्डर मैटर नहीं करता क्योंकि यहाँ पे आप ऑब्जेक्ट यूज़ कर रहे हो और की वैल्यू पेयर में डेटा पास कर रहे हो। उसके बाद हमारा स्टेटस है, स्टेटस में मैं यहाँ पे अनअप्रूव्ड पास कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे कैसा है, लेफ्ट हैंड साइड का आपका जो डेटा है ये चीज़, ये स्कीमा में जो हमने डिफाइन किया उसके लिए, ठीक है। और राइट हैंड साइड का हमारा जो कंट्रोलर में फ्लो हो रहा है तो उसका डेटा है।
इसके बाद हमने यहाँ पे सेव कॉल किया है इस नोट के ऊपर जो ये ऑब्जेक्ट दे रहा है, और उसके बाद हमने then और कैच यूज़ किया। टेक्निकली ये करेक्ट है क्योंकि ये सेव हमने नहीं बनाया, आप देख सकते हो हमारा पूरा का पूरा मॉडल कमेंट आउट है। तो ये सेव कहाँ से आ रहा है? ये सेव प्रोवाइड कर रहा है हमें ये ऑब्जेक्ट जो कि हमारे मॉडल को कॉल करने से हुआ है, ये नोट, ठीक है। इसको हम वेरीफाई कर सकते हैं डॉक्यूमेंटेशन देखकर। तो यहाँ पे अगर आप मॉडल पे क्लिक करेंगे तो आप ये देखिए इन्होंने बताया कैसे मॉडल Create करना। तो यहाँ पे इन्होंने स्कीमा डिफाइन किया, उसके बाद यहाँ पे टैंक एक मॉडल बनाया, ठीक है। और फिर इन्होंने क्या किया, जब इन्होंने न्यू के साथ टैंक कॉल किया और इन्होंने डेटा पास किया, तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो ऑब्जेक्ट Create हुआ इसके ऊपर ये सेव कॉल कर पा रहे हैं। एग्जैक्टली हम यही चीज़ कर पा रहे, ऐसे ये प्रॉमिस नहीं देता, लेकिन हाँ आप इसके ऊपर then और कैच कॉल कर पाते हैं। ये इसके तरफ से है, ठीक है, आ, हमारे Mongoose की तरफ से। तो अगर ये कोड रन करेगा तो ये डेटा सेव होना चाहिए। इसको टेस्ट करते, इसके साथ हमें कुछ लाइन कमेंट करने पड़ेंगे। अगर मैं ऐप डॉट जे एस में जाऊँ तो अभी ये कोड हमें नहीं चाहिए कनेक्शन के लिए, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे यूज़र अभी रिक्वायर नहीं है तो इसको भी मैं कमेंट कर देता हूँ। साथ ही साथ इस मिडिलवेयर को भी अभी ज़रूरत नहीं है, बाद में जब यूज़ करेंगे फिर से कमेंट से हटा देंगे। और इसके बाद अगर ये कमेंटेड कोड हटा देते अभी क्योंकि ये यूज़ कर नहीं रहे, इसको भी हटा ही देते। और इसके बाद मैं आ, कोई और चीज़ है जो ब्रेक कर सकता है, चेक करते नहीं है। और हमारा डेटाबेस का क्या नाम है, नोट्स चेकिंग ऐप। तो एक बार चेक करते हैं तो हमारा सर्वर रन हो रहा है और Mongoose से कनेक्टेड है। अब चेक करते हैं काम कर रहा है कि नहीं। सो लोकल होस्ट थ्री थाउजेंड, ठीक है, ये पेज काम नहीं करेगा। मैं जाऊंगा ऐड नोट पर, ये काम करना चाहिए। इसको इंस्पेक्ट एलिमेंट में ओपन करते हैं, कंसोल चेक कर लेते हैं। यहाँ पे this is a test in Mongoose ऐसे दिया, this is this is how Mongoose works, ऐसे मैंने करके कुछ भी ए बी सी डी लिख दिया। अब मैं ऐड क्लिक करता हूँ, ठीक है। अभी यहाँ पे एरर आएगा, ठीक है, उसको ध्यान में नहीं देते हैं, इसको हम बाद में फिक्स करेंगे। लेकिन एक बार चेक करते हैं हमारे डेटाबेस में कुछ आया कि नहीं। इसको रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पे देखिए नोट्स, इसने नोट्स नाम से कलेक्शन बना लिया। अगर मैं इसको एक्सपेंड करूँगा तो आप यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक आईडी Create हो चुका है। इसके बाद यहाँ पे जो हमने डेटा पास किया, this is a test in Mongoose, exactly सारा चीज़ आ गया है, ठीक है। और यहाँ पे देखने वाली ये बात है कि हमने यहाँ पर मॉडल में जो नाम दिया था ये नोट दिया था, लेकिन इसने कैसे बनाया, Create करते वक्त नोट्स नाम का कलेक्शन इसने बनाया। तो ये जो भी आप सिंगुलर देते हो उसका ये प्लूरल कर लेता है और फिर इस तरह ये बनाता है। लेकिन एट the end हमारा डेटा इंसर्ट हो रहा है। अब हमने Mongoose के थ्रू डेटा तो इंसर्ट कर लिया, अब इसको फेच करना पड़ेगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम अपने वापस कंट्रोलर में जाते हैं नोट डॉट जे एस, और आपको पता है सबसे पहला जो कंट्रोलर है ये फंक्शन, यहाँ पर गेट इंडेक्स, इसके थ्रू हम फर्स्ट पेज को देखते हैं। अभी ये आईडी एरर इसलिए आ रहा है क्योंकि टेम्पलेट में हम अंडरस्कोर आईडी यूज़ कर रहे हैं और इस पर कुछ डेटा आ नहीं रहा है, इसलिए ये इस तरह का एरर आ रहा है। आप देख सकते हो यहाँ पे five hundred internal server error. और इसके रिगार्डिंग आप अपने कंसोल पे भी एरर देख सकते हैं, लेकिन इसको फिक्स करते हैं। अभी यहाँ पे कैसा है नोट, ये वही नोट है जो हमने बनाया है यहाँ पे मॉडल, और इसको ही पॉइंट कर रहा है। अब यहाँ पे फेच ऑल नहीं है। डॉक्यूमेंट अगर आप गो थ्रू करेंगे तो आपको यहाँ पे कुछ मेथड्स uh, देखने को मिलेंगे जिसके थ्रू आप डेटा को फेच कर सकते हो, जैसे फाइंड, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, फेच ऑल नहीं, स्टैटिक मेथड है इसके ऊपर, तो मैं फाइंड कॉल करूँगा, राइट। और हमें यहाँ पे कंप्लीट डेटा चाहिए, ये तो पैरामीटर इसको पास नहीं करना है क्योंकि अब ये हमारा मेथड नहीं है, ठीक है। और फाइंड क्या रिटर्न करता है, डायरेक्ट डेटा। लेकिन अगर आपको कर्सर लेना है यहाँ पे तो आप यहाँ पे इसके ऊपर कर्सर कॉल कर सकते हो और उसके बाद आप नेक्स्ट कॉल करोगे ताकि डेटा लेके आए। लेकिन हम ये यूज़ नहीं करने वाले, हम सीधा फाइंड यूज़ करेंगे। इसके बाद ये काम करना चाहिए। और अगर मैं यहाँ पे रिफ़्रेश करूँगा फर्स्ट पेज, तो ये देखिए अपना डेटा आना शुरू हो गया। अभी ये बाकी लिंक्स काम नहीं करेंगे क्योंकि हमने सिर्फ फर्स्ट पेज पे और ऐड नोट पे काम किया, लेकिन अब हमारा डेटा आ रहा है। आप चाहे तो यहाँ पे कंसोल लॉग करके देख सकते। एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे कंसोल लॉग कर देता हूँ जो हमारा डेटा आ रहा है, नोट्स, ठीक है। और एग्जैक्टली मैं यहाँ पे नोट्स प्रिंट कर देता हूँ। Let's see क्या आता है, रिफ्रेश, और यहाँ पे हम कंसोल में देख सकते हैं। तो ये देखिए I D, title, description, image U R L, status, ठीक है। ये वर्जन है, अभी इसका काउंट क्या है ज़ीरो। तो यहाँ पे ये काम कर रहा है। इसके बाद हम इसको ही फिक्स करते हैं मैनेज नोट को भी। तो मैनेज नोट पे अगर मैं जाऊँगा, इसके लिए हमारा एडमिन डॉट जे एस है और मैं यहाँ पे फाइंड ऑल यूज़ कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, फाइंड, और ये नोट एग्जैक्टली हमारा फाइल का जो पाथ है सेम है, तो उसी मॉडल को पॉइंट कर रहा है, तो यहाँ पे कोई एरर नहीं आएगा, यहाँ पे ट्रू करने की ज़रूरत नहीं, ठीक है। अब यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, अभी के लिए हम नोट पे कंप्लीट फाइंड कर रहे हैं, इस पर कोई फिल्टर नहीं लगा रहे हैं, इसलिए ये दोनों जगह सेम दिखेगा। बाद में हम इस पर काम करेंगे कि सिर्फ नोट में वही आए, नोट्स पे वही दिखे जो अप्रूव्ड हो चुका है, ठीक है। नेक्स्ट हम व्यू पे काम करेंगे जो कि एक सिंगल प्रोडक्ट लेके आएगा। इसके लिए अपने कंट्रोलर पे जाएंगे, यहाँ पे गेट नोट डिटेल, ये क्या करता है, सिर्फ एक ही नोट लेके आता है। और यहाँ पे हम find note by I D use कर रहे हैं और यहाँ पे नोट आईडी पास कर रहे हैं, ठीक है। तो एक बार डॉक्यूमेंटेशन देख लेते हैं क्योंकि हमारा नोट ऑलरेडी पॉइंट कर रहा है जो मॉडल हम इंपोर्ट कर रहे हैं, इसके ऊपर कौन सा मेथड कॉल करना है ताकि मैं आईडी के बेस पे डेटा लेके आऊँ। तो अगर मैं यहाँ पे देखूँगा डॉक्यूमेंटेशन में, तो यहाँ पे finding documents is easy with Mongoose with support rich syntax, ठीक है। चलो ओके, यहाँ पे बता रहा है कि मॉडल के साथ आप फाइंड फाइंड बाय आईडी भी कॉल कर सकते हो, फाइंड वन भी कर सकते हो और वेयर क्लॉज भी लगा सकते हो, यानी वेयर भी। तो मैं यहाँ पे क्या यूज़ करूँगा, फाइंड by I D, ठीक है, ऑटोमेटिक सजेशन दे रहा है। अब मैं यहाँ पे नोट आईडी पास कर रहा हूँ और मुझे यहाँ पे नोट आईडी कन्वर्ट करके नहीं देना है, यानी जैसा आपको पता है कि हमारा जो डेटा टाइप क्या है, ऑब्जेक्ट आईडी, आईडी का, तो आपको यहाँ पे ऑब्जेक्ट आईडी में कन्वर्ट करके देने की जरूरत नहीं, ये Mongoose ऑटोमेटिक कर देता है। आप यहाँ पे एज ए स्ट्रिंग पास करो, ठीक है। ये जो स्ट्रिंग जब हम इस पर क्लिक करेंगे, अब ये काम नहीं करेगा। ओके, काम करना शुरू कर दिया क्योंकि ऑलमोस्ट हमने ये काम कर यहाँ पे लिख दिया, वैसे लिखा कुछ नहीं, बस हमने मेथड का नाम चेंज किया, बाकी एज it is से काम कर रहा है। तो आप देख रहे हो कि ये चीज़ जो स्ट्रिंग है, मैं यहाँ पे स्ट्रिंग पास कर रहा पैरम से निकाल कर, और ये एग्जैक्टली काम कर रहा है, यानी यहाँ पे ऑब्जेक्ट आईडी में कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। ये हो गया हमारा सिंगल डॉक्यूमेंट फेच करने के लिए, जो कि यहाँ पे काम कर रहा है। अब बात करेंगे एडिट के बारे में। सो एडिट पे अगर मैं क्लिक करूँ, ये एरर आ रहा है। और एक चीज़ देखने वाली बात यहाँ पे है कि जो इस फॉर्म को दिखाएगा और डेटा लेके आएगा वो हमारा गेट एडिट नोट डिटेल्स है, और मैं यहाँ पे find note by I D use कर रहा हूँ। एग्जैक्टली यही चीज़ है, ठीक है। पहले क्या करेगा, एक सिंगल नोट के लिए डेटा ला के इस फॉर्म में, यानी यहाँ पे जो फॉर्म है इस टेम्पलेट के अंदर उसमें फिल कर देगा। तो एग्जैक्टली हम यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, फाइंड बाई आईडी। इसके बाद हमें कुछ नहीं करना क्योंकि इसके बाद डेटा आ जाएगा इस मेथड से और ऑटोमेटिक टेम्पलेट में दिख जाएगा। ऑटोमेटिक नहीं दिख रहा क्योंकि हमने कोड लिखा है इसलिए ऐसा दिख रहा, लेकिन यहाँ पे हमें कुछ चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ी। यहाँ पे जो मेथड यूज़ किया एग्जैक्टली वही किया। यहाँ पे बस डिफरेंस क्या है कि इस टेम्पलेट में बस दिखा रहे हैं व्यू पे जाकर, ठीक है, ऐसे, और इस पे क्या कर रहे हैं, एडिट पे हम डेटा ला के फॉर्म में दिखा रहे हैं। तो अब हम नेक्स्ट पे क्या करेंगे, एडिट पे, यानी कि पहले, ठीक है, अब हमारा डेटा फॉर्म में दिख रहा है, let's say this is updated, ऐसे मैं लिखा और मैं सेव चेंजेस पे क्लिक करूँगा, तो ये काम भी करना चाहिए। अब Update भी बहुत ईजी है, इसको देखते हैं कैसे। पहले तो उस कंट्रोलर पे जाएंगे जहाँ पे कर रहे हैं ये चीज़ है सेव एडिट नोट। यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, न्यू नोट, ओके, और फिर हम ऑब्जेक्ट के ऊपर सेव क्लिक कर रहे हैं। ये तब कर रहे थे जब हमारा अपना था। यहाँ पे ऐसा हमें नहीं करना, यहाँ पे थोड़ा सा चेंज करना है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, पहले हम अपने नोट को फाइंड करेंगे, ठीक है। सो let's say अपना मॉडल क्या है, नोट, और इसके ऊपर फाइंड बाय आईडी, और यहाँ पे मैं क्या पास करूँगा, वो आईडी जिससे मैं फाइंड करना है। तो यहाँ पे ऑलरेडी है मेरे पास नोट आईडी, ठीक है, ये यहाँ पे दिख रहा है। अब मैं क्या करूँगा, इसके ऊपर डॉट then block, ठीक है, और इस then block के अंदर मुझे मिलेगा नोट, ठीक है, एक सिंगल नोट। अब जो मुझे यहाँ पे नोट मिल रहा है ये सिंपल ऑब्जेक्ट नहीं है, ये क्या है, ये मेरे डॉक्यूमेंट को पॉइंट कर रहा है। अगर मैं इसके ऊपर होवर करूँ तो आप देख सकते हो ये बता रहा है डॉक्यूमेंट, और मैं इसके ऊपर मेथड भी कॉल कर सकता हूँ या फिर मैं इसके ऊपर प्रॉपर्टीज़ भी अटैच कर सकता हूँ। एग्जैक्टली इसको पॉइंट कर रहा है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इस अंडरस्कोर नोट के ऊपर सेव मेथड कॉल कर सकता हूँ। इससे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा, अपने प्रॉपर्टीज़ को Update करना पड़ेगा। तो note dot title equal to title, ठीक है, underscore note dot description equal to description.
और आपको पता है कि ये जो डिस्क्रिप्शन टाइटल है ऑलरेडी हमारे स्कीमा में डिफाइंड है, ठीक है, और उसी को मैं रेफ़र कर रहा हूँ। और ये जो टाइटल डिस्क्रिप्शन है ये मैं जो डेटा रिक्वेस्ट बॉडी से उठा रहा हूँ, तो इससे कंफ्यूज नहीं होना है। इसके बाद क्या है, इमेज you R L, और लास्ट क्या है हमारा image U R L, note I D update नहीं करनी है। तो ये तीन डेटा है। और अगर आप किसी डेटा को Update करते हो तो क्या करता है, उसको अनअप्रूव कर देना है। तो मैं इसका स्टेटस अनअप्रूव्ड कर दूंगा, ठीक है, ताकि क्योंकि आप ये हमारा हम करते हैं शुरू से तो आपको पता होगा कि हम क्यों अनअप्रूव करते हैं, ताकि अगर कोई भी चेंज करे तो एडमिन उसको अप्रूव करे तभी दिखे। इसके बाद मैं नोट पे सेव कर दिया, ठीक है। और मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इसको रिटर्न कर सकता हूँ यहाँ से, और फिर ये मैं हटा दूँगा, मैं सीधा इसको यहाँ पे अटैच कर सकता हूँ, चेंज कर दिया मैंने। तो अब क्या होगा, क्योंकि ये रिटर्न होगा, फिर मैं इसके ऊपर then block call कर रहा हूँ, फिर जैसे ही अगर सक्सेस हो तो हम रिडायरेक्ट हो जाएंगे इस पेज पे, और नहीं तो एरर आएगा। अब इसको चेक करना है काम करता है कि नहीं। तो let's say मैं सेव चेंजेस किया तो ये देखिए this is updated. मैं अगर रिफ्रेश करूँ तो भी ये डेटा दिख रहा है। नोट पे जाऊँ तो ये देखिए this is updated. फिर से एडिट करते हैं अगेन, ठीक है, ज़्यादा लोड नहीं देंगे, मेरा मशीन है। तो ये देखिए अगेन अगेन Update हो गया। तो ये दोनों आप काम कर रहे हैं, व्यू भी कर सकते हो अब आप एडिट भी कर सकते हो। यहाँ पे ध्यान क्या देना है कि जो मुझे अंडरस्कोर नोट मिल रहा है, मेरे आप कुछ भी नाम दे सकते हो, लेकिन यहाँ पे जो डेटा मिल रहा है ये मेरा क्या है, Mongoose ऑब्जेक्ट, इसीलिए मैं इसके ऊपर सेव कॉल कर पा रहा हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कितनी बिग डिफरेंस है जब आप MongoDB का ड्राइवर यूज़ कर रहे थे और आप अभी Mongoose use कर रहे हो, तो दोनों में डिफरेंस दिख रहा है कि कितनी आसानी से आप डेटा के साथ इंटरेक्ट कर पा रहे हो। तो अभी नेक्स्ट टास्क क्या है, अब देखते हैं कि हम Delete कैसे कर पाएंगे अपने डॉक्यूमेंट को। तो इसके लिए हमें अपने कंट्रोलर में जाना पड़ेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो Delete नोट, ये हमारा कंट्रोलर है, और अभी अपने मॉडल के ऊपर Delete कॉल नहीं कर सकते क्योंकि Delete Mongoose provide नहीं करता। अगर लेकिन डॉट अगर मैं प्लेस करता हूँ तो आप देख सकते हो उससे रिलेटेड मेथड। अगर मैं Delete सर्च करूँ, Delete वन भी है, और अगर मैं find by I D and remove करूँ तो ये भी है। तो मैं यूज़ करूँगा find by I D and remove, और इसके अंदर मैं पास कर रहा हूँ नोट I D. और इसके बाद अगर मैं इसको सेव करूँगा, वापस जाते हैं एप्लीकेशन पे, अब इसको Delete करके देखते हैं। सो मैंने Delete पे क्लिक किया और ये देखिए यहाँ पे रिफ्रेश कर लेते हैं अपने कलेक्शन को। अगर मैं इसको यहाँ से रिफ़्रेश करूँगा तो ये चला गया। सो ये भी काम कर रहा है, यानी इस तरह हम अपने डॉक्यूमेंट को Delete भी कर पा रहे हैं यूजिंग Mongoose. अब यहाँ पे अपने को दो ऑप्शन थे, अगर आप देखेंगे find by I D and delete. So find by I D and remove use करोगे तो ये क्या देगा then block में डॉक्यूमेंट, जो कि Mongoose ऑब्जेक्ट होगा। और अगर find by I D and delete करोगे तो अपने को डॉक्यूमेंट नहीं मिलता। तो मैं यहाँ पे find by I D and remove use कर रहा, आप चाहे तो Delete भी यूज़ कर सकते हो। अभी नेक्स्ट टॉपिक है रिलेशन। सो अभी ये देखने वाले हैं कि यूजिंग Mongoose कैसे हम दो एंटिटी के बीच में रिलेशन बनाने वाले हैं। पिछले वीडियो में हमने यूज़र यूज़ किया था, इस वीडियो में भी हम यूज़र यूज़ करेंगे। सो एक नया मॉडल बनाएंगे यूज़र डॉट जेएस, और फिर उसमें हम स्कीमा डिफाइन करेंगे जैसा हमने नोट के साथ किया था। अब हम क्या करेंगे, यूज़र मॉडल बनाने वाले हैं। इसके लिए आप देख सकते हैं यूज़र डॉट जेएस में ऑलरेडी कोड भरा पड़ा है, इसको क्लियर कर देते हैं।
ठीक है। और फिर हम यहाँ पे क्या करेंगे, कॉन्स्ट Mongoose रिक्वायर Mongoose, ठीक है। इसमें से अपने को चाहिए स्कीमा, सो कॉन्स्ट स्कीमा, और ये किस पे मिलेगा, Mongoose डॉट स्कीमा से। अब एक नया यूज़र स्कीमा बनाएंगे, सो सेम नाम दे रहा मैं, न्यू स्कीमा यूज़ कर लेंगे, जो कि ये रेफरेंस होल्ड कर रहा है। यहाँ पे ऑब्जेक्ट पास करते हैं, आपको पता है, और स्टार्ट करेंगे नेम से, इसका टाइप स्ट्रिंग देते हैं, रिक्वायर्ड रहेगा, ठीक है, ट्रू। उसके बाद नेम के बाद आप और भी दे सकते हो, मैं बस ईमेल देना चाहूँगा, उससे ज़्यादा कुछ नहीं। टाइप ये भी स्ट्रिंग रहेगा और ईमेल तो चाहिए ही, रिक्वायर्ड ट्रू, ये दो ही चाहिए, इससे ज़्यादा मुझे कुछ नहीं चाहिए। इसके बाद मैं क्या करूँगा, Mongoose डॉट मॉडल, और इसमें पास कर देंगे यूज़र। जब आप यूज़र पास करेंगे तो कलेक्शन में क्या दिखेगा, यूज़र्स, राइट, क्योंकि जो भी सिंगुलर आप पास करो उसमें एस लग जाता है, जैसे हमारे नोट के साथ हुआ था, नोट्स बन गया था, मैं इसकी बात कर रहा हूँ। अब इसको एक्सपोर्ट कर देंगे, तो syntax module dot exports equal to ये। सो हमारा यूज़र रेडी हो गया। अब इसको इंपोर्ट कर लेते हैं ऐप डॉट जे एस में। ऐप डॉट जे एस में ऑलरेडी इंपोर्ट कर रहे थे और कमेंटेड था, इसको अनकमेंट कर देते हैं। और मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं यहाँ पे एक न्यू यूज़र Create करूँगा। So const user equal to, ये हमारा मॉडल का नाम है, न्यू यूज़र। हमें दो ही चीज़ पास करना है, एक तो नेम मैं रोहित दे रहा, ठीक है, और दूसरा ईमेल। ईमेल में क्या दे रहा, X Y Z at A B C dot com, अभी के लिए मैं यही दे रहा, ठीक है। और फिर मैं क्या करूँगा, यूज़र डॉट सेव, आपको पता है जस्ट जैसे हमने नोट के साथ किया था, इससे यूज़र सेव हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम है, जब कभी हमारा चेंज होगा फाइल में या जब भी, भी आप सर्वर को स्टार्ट करेंगे तब तब सेम यूज़र Create होता जाएगा, यानी डुप्लीकेट यूज़र। तो एक काम करते, ये हम तभी Create करेंगे जब हम ये हमारे कलेक्शन में कोई भी यूज़र नहीं रहेगा। इसके लिए हमें क्या पहले चेक करना पड़ेगा। सो यूज़र मॉडल के ऊपर मैं फाइंड वन करूँगा, इसमें अगर हम आर्गूमेंट पास नहीं करोगे आप तो फर्स्ट मैचिंग यूज़र देगा, ठीक है। तो इसमें बाय डिफ़ॉल्ट फर्स्ट देगा और यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, यूज़र, ठीक है। अब यहाँ पे मैं चेक कर रहा, if not user, अगर यूज़र नहीं है यानी अपना कलेक्शन यूज़र खाली है तो ही इंसर्ट करो, ठीक है। और यहाँ पे तो ही सेव भी करो जस्ट नीचे। सो यहाँ पे कंडीशनल मैंने यूज़ किया। यहाँ पे इसको सर्वर स्टार्ट कर देते और एक बार चेक करते काम कर रहे हैं कि नहीं।
और ये स्टार्ट हो गया, डेटाबेस से भी कनेक्ट हो गया। इसको रिफ़्रेश करते हैं एक बार, क्या दिख रहा है अपने डेटाबेस को। तो आप यहाँ देख सकते हो यूज़र्स दिख रहा है। और ये मैं कितने बार भी रिस्टार्ट करूँ, जब आपको पता है जब भी मैं फाइल में चेंज करूँगा ये अपना सर्वर रिस्टार्ट हो जाता है। तो ये देखो, राइट, वापस रिस्टार्ट हुआ, फिर से कनेक्ट हुआ। और यहाँ पे देखो अगर मैं इसको रिफ़्रेश करूँगा, यूज़र्स में जाऊँगा और इसको रिफ़्रेश करूँगा तो आपको एक यूज़र दिखेगा। सो यूज़र Create हो चुका है रोहित, जो हम करना चाह रहे थे। अब इसको हम यूज़ कर पाएंगे। इसको मैं हटा देता हूँ, टेस्ट करने के लिए दिखा रहा था। इसको मैं अनकमेंट कर दूँगा और मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इसको कॉपी कर लूँगा स्ट्रिंग को, ठीक है। ये मिडिलवेयर ऑलरेडी हम यूज़ कर रहे थे और एक बार देख लेते हैं कि ये रिटर्न क्या करता है। सो, अगर मैं इसको रिफ़्रेश करूँगा तो अपना मिडिलवेयर कॉल होगा। यहाँ पे देखते हैं, ओके, तो मुझे क्या मिल रहा है, नोट्स तो हमारा ब्लैंक है, लेकिन यहाँ पे ये आप देख रहे हो जो क्या आ रहा है, हमारा यूज़र आ रहा है जो डेटाबेस से आ रहा है। अब मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। और तो मैंने क्या किया, request dot user equal to user, right. और फिर अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं कहीं पे नोट्स प्रिंट कर रहा हूँ उसको हटा दूँगा, क्योंकि यहाँ पर अपना कंसोल बार बार पॉल्यूट होगा, इसको नहीं चाहता मैं ऐसा करना, बाकी एरर ही चाहता हूँ प्रिंट हो। सो इसको भी मैं हटा देता हूँ, सिंगल नोट भी मैं प्रिंट नहीं करना चाहता, तो ठीक है। अभी मैं हम ज़्यादा नहीं कुछ प्रिंट कर रहे हैं कंसोल पे, सो अभी ठीक है। अभी मैं रिस्टार्ट करूँगा, सॉरी रिफ्रेश करूँगा तो मुझे क्या कंसोल पे दिखेगा, यूज़र। और यहाँ पे दो बार दिखने का रीज़न हो सकता है कि हमारा मिडिलवेयर दो बार कॉल हो रहा है। और आपको पता है कि जब भी, भी कोई रिक्वेस्ट आएगी, इवन आप यहाँ पे देख सकते हो नेटवर्क कॉल में, अगर आप ये फेविकॉन भी जाएगा रिक्वेस्ट तो ये प्रिंट होगा, उस केस में भी अपना मिडिलवेयर रन हो रहा है। इसके बाद हमें अपने मॉडल जो नोट डॉट जी एस है इसमें भी थोड़ा चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि अब हम रिलेशन इस्टेब्लिश कर रहे हैं। तो यहाँ पे कैसा है कि हर एक नोट में एक यूज़र असाइन होना चाहिए, या आप बोल सकते हो हर एक नोट, जो भी नोट है एक यूज़र को बिलोंग करना चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक नया फील्ड ऐड करेंगे, यूज़र आईडी, ठीक है। और यहाँ पे हम टाइप क्या देंगे, ये यूज़र आईडी में आपको पता है, ये आप यहाँ पे देख सकते हो ऑब्जेक्ट आईडी होता है इसका डेटा टाइप। तो आप यहाँ पे क्या यूज़ करोगे, स्कीमा, ठीक है, dot types dot object I D, ठीक है, ये ऑब्जेक्ट आईडी होल्ड करेगा। अब ये पूछ रहा है कि यूज़र आईडी किसका चाहिए, यानी अब ये ऑब्जेक्ट आईडी जो है ये किसी भी कलेक्शन में हो सकता है, राइट। तो किसका, किससे इसको आप रेफ़र करना चाहते हो या किससे इसको कनेक्ट करना चाहते हो या किससे रिलेशन डिफाइन करना है, तो आप यहाँ पे रेफ पास करते हो और यहाँ पे मॉडल का नाम, तो मेरा मॉडल का नाम क्या है, यूज़र, ठीक है। जस्ट मैंने जो Create किया, मैंने क्या बोला, अब ये कनेक्ट कर रहा हूँ, मतलब हर एक नोट एक यूज़र को बिलोंग करेगा, राइट।
इसके लिए हर एक नोट में मैं यूज़र आईडी सेव कर रहा, क्योंकि इससे पता नहीं चलेगा कि किस ऑब्जेक्ट आईडी को बिलोंग कर रहा है, क्योंकि हर कलेक्शन में ऑब्जेक्ट आईडी रहता है। तो कौन सा ऑब्जेक्ट को ढूंढ रहे हो, तो मैंने बोला यूज़र, ठीक है। तो इस तरह आपने रिलेशन बनाया कि ये बिलोंग करता है एक यूज़र को, और एग्जैक्टली यही हम कर रहे थे अपने MongoDB ड्राइवर के केस पे। इवन सीक्वल के टाइम में भी आपको याद होगा कि आप फॉरेन की यूज़ रखते हो, राइट, एक नोट वाले टेबल में। तो काइंड ऑफ आप ऐसा समझ सकते हो कि यूज़र का रेफरेंस होल्ड कर रहे हो। तो यहाँ पे रिलेशन सेट हो गया, और इसके साथ साथ एक और चीज़ कर देते हैं, रिक्वायर्ड ट्रू कर देते हैं, ठीक है, ताकि मिस ना हो, क्योंकि हर एक जो भी हमारा नोट है एक यूज़र को बिलोंग करेगा। यहाँ पे Relationship इंप्लीमेंट हो चुका, अब इसको यूज़ करना है। तो अब हम जहाँ भी नोट Create कर रहे हैं, जैसे कि मैं कंट्रोलर में जाऊँगा नोट डॉट जेएस, यहाँ पे सबसे ऊपर कहीं पे जहाँ पे पोस्ट नोट हो रही, यहाँ पे ये चीज़, ठीक है। अब title, description, image U R L, status के साथ आप देख सकते हो अपना मॉडल में, स्टेटस के बाद यूज़र आईडी भी है। तो आप यहाँ पे क्या भेजोगे, यूज़र आईडी, यूज़र आईडी, और ये चीज़ कहाँ पे है, हमारे रिक्वेस्ट डॉट यूज़र के ऊपर, ठीक है। User I D I guess save कर रहे हो। यहाँ पे अगर मैं देखूँ ऐप डॉट जे एस में तो यूज़र के ऊपर है, ठीक है। तो यहाँ पे यूज़र, ठीक है, और फिर इसके डॉट करके अंडरस्कोर आईडी। Let's say आपको यहाँ पे अंडरस्कोर आईडी नहीं लिखना तो आप सीधा यूज़र भी पास कर सकते हो। और क्योंकि ऑलरेडी हमने स्कीमा में बताया है, आप देख सकते हो कि हम क्या ढूंढ रहे हैं, ऑब्जेक्ट आईडी, हमारा टाइप कैसा रहेगा, ऑब्जेक्ट आईडी। तो यहाँ पर Mongoose क्या करेगा, इस यूज़र ऑब्जेक्ट से अपने आप आईडी पिक कर लेगा और उस पर असाइन कर देगा, ठीक है। तो ये काइंड ऑफ बेनिफिट है Mongoose use करने का, ये Mongoose के कारण हो रहा है। अब चेक करते हैं एक नोट Create करके, अभी के लिए जो है हमारे पास Delete कर देते हैं, वैसे भी कुछ है नहीं, ठीक है। नोट एम्प्टी है, एक Create करते हैं यहाँ पे क्या, और कोई एरर आ रहा है नहीं, नहीं आ रहा है, ठीक है। So this is a relation test, this is just a testing Mongoose relation, ऐसे लिख दिया। इमेज यूआरएल जो भी भगवान दे रहे हैं यहाँ पे ऐड, ठीक है। यहाँ पे दिख भी रहा है, सब चीज़ सही काम कर रहा है। एक बार यहाँ चेक कर लेते हैं कि एग्जैक्टली इंसर्ट होते वक्त हमें यूज़र आईडी आया कि नहीं। आप यहाँ पे देख सकते हो यूज़र आईडी किसको पॉइंट कर रहा है, ऑब्जेक्ट आईडी, और ये ऑब्जेक्ट आईडी जो है सेवन सेवन ज़ीरो कहाँ से आ रहा है, यहाँ से आ रहा है, इस यूज़र का आ रहा है, राइट। तो यानी कि अब यूज़र के बेस पर हमारा डेटा इंसर्ट हो रहा है। अब हमारा टास्क क्या है, जो यूज़र ने नोट पोस्ट किया, इंसर्ट किया, उसी को वो नोट दिखना चाहिए, ठीक है। तो अब इसको कैसे करना है ये देखना है। हम चाहे तो एक और कलेक्शन में यूज़र ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैं इंसर्ट कर देता हूँ, यहाँ पे let's say name, okay, यहाँ पे क्योंकि जेसन है तो मोहित, और यहाँ पे ईमेल जो रहेगा A B C at X Y Z dot com, ठीक है। इंसर्ट करके देखते हैं तो इंसर्ट हो गया, ठीक है। अब हमारे पास दो यूज़र हैं। अब let's say अगर मैं ये मोहित, या अभी के लिए पहले चेक करते हैं कि यूज़र के बेस पे कैसे आएगा। तो फर्स्ट जाते हैं गेट इंडेक्स पे, आप देख सकते हो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, फाइंड। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक आर्गुमेंट पास करूँगा और यहाँ पे इसमें क्या बताना चाह रहा हूँ मैं, नोट्स में गया, यहाँ पे देखिए यूज़र आईडी के बेस पे, तो मैं यहाँ पे यूज़र आईडी के बेस पे ऑलमोस्ट ओके, यहाँ पे देखिए सजेशन भी आ रहा है। तो अब यहाँ पे मैं क्या देना चाहूँगा, request dot user underscore I D. Let's see ये काम करता है नहीं, ये देखिए राइट। तो अब मुझे यूज़र के बेस पे मिल रहा है। अब लेट्स मैं यूज़र चेंज करके देखता हूँ। मैं क्या, ये जस्ट मैंने अभी Create किया था मोहित, ठीक है, इसको यूज़ करता हूँ। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा, वापस ऐप डॉट जे एस में जाऊँगा और मैं यहाँ पे इस मिडिलवेयर में इस यूज़र को चेंज कर देता हूँ। अब मेरा यूज़र चेंज हो गया, एक बार चेंज, एक बार रिफ्रेश करते तो ये देखिए मोहित आ रहा है, राइट। अब मोहित ने कोई नोट पोस्ट नहीं किया, तो यहाँ से अगर पोस्ट कर सकता है, this is JavaScript note, this is a test, ठीक है। यहाँ पे इसने पोस्ट कर दिया ऐड करके। तो ये जो दिख रहा है ये किसको दिख रहा है, सिर्फ और सिर्फ मोहित को, यानी जो करंट यूज़र लॉग्ड इन है, एक तरह से आप समझ सकते हो, राइट। लेकिन मेरे पास कितने नोट्स हैं यहाँ पर, अगर मैं नोट्स पे जाऊँ तो दो कलेक्शन में दो डॉक्यूमेंट है, लेकिन जो जिसने पोस्ट किया वही दिख रहा है, उसी को दिख रहा है। तो एक काइंड ऑफ हमने रिलेशन बनाया, राइट। लेकिन मैनेज नोट्स पे दोनों को आ, क्योंकि एडमिन है काइंड ऑफ, तो दोनों को दिखना चाहिए। और ये जब हम ऑथेंटिकेशन लगाएंगे तो एक यूज़र एडमिन है कि नहीं वो भी हम चेक लगाएंगे, उसी को ये एडमिन वाला एक्सेसिबल होगा मैनेज नोट्स। तो ये काइंड ऑफ अप्रूव कर सकते हैं। अभी के लिए हम फिल्टर नहीं कर रहे, सारे नोट्स दिखा सकते हैं। आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, एक्स्ट्रा पैरामीटर कहाँ गया, नोट्स डॉट कंट्रोलर। आप क्या कह रहे हो कि ठीक है, साथ ही साथ मुझे क्या करना है, जिसका स्टेटस अप्रूव्ड है वही दिखाओ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर रहा हूँ, अब यहाँ कुछ नहीं आ रहा, राइट, क्योंकि कोई भी स्टेटस अप्रूव्ड नहीं है यहाँ पे। तो एक काम करते, पहले इस पे काम करते, क्योंकि रिलेशन का काम हो गया। अब मैनेज नोट्स से अगर अप्रूव पे क्लिक करोगे, ये कौन सा है, कंट्रोलर में जाते, ये एडमिन का काम है, राइट। तो एडमिन को सारे दिखने चाहिए, इसलिए हमने यहाँ पे फाइंड में कोई नहीं आर्गुमेंट पास किया, कोई फिल्टर नहीं। यहाँ पर अप्रूव कैसे करें, तो यहाँ पे हमें Update करना पड़ेगा। तो बिल्कुल Update वैसे ही करेंगे जैसा हमने नोट डॉट जे एस में किया। आप देख सकते हो यहाँ पे हमने कैसे किया, पहले हमने फाइंड किया, राइट। तो अब यही चीज़ें यहाँ पे भी करेंगे। पहले हम क्या करेंगे, फाइंड करेंगे note dot find by I D, और यहाँ पे हम क्या पास कर देंगे, जो भी हमारे पास नोट आईडी है, स्ट्रिंग है, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, ये हमें क्या देगा, ये हमें नोट देगा, सो अंडरस्कोर नोट, राइट। अब मैं यहाँ पे क्या करना चाहता हूँ, मैं अप्रूव कर रहा हूँ, स्टेटस चेंज कर रहा काइंड ऑफ। तो यहाँ पे मैं एक बार कंसोल डॉट लॉग कर लेता हूँ कि मुझे क्या नोट मिल रहा है, ठीक है। और अभी के लिए मैं इसको कमेंट आउट कर दूंगा तो ही अच्छा रहेगा। तो मैं यहाँ पे रिडायरेक्ट कर दूंगा सेम पेज पे। इसको मैं अभी के लिए कमेंट आउट कर रहा हूँ। कंसोल में क्या आता है देखते हैं। सो, अगर मैं किसी को भी अप्रूव करता हूँ तो यहाँ पे देखिए क्या मिल रहा है मुझे। यहाँ पे मुझे डॉक्यूमेंट मिला, ये देखिए। तो मुझे पहले स्टेटस चेक करना है इसका। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, const status equal to underscore note dot status, if status equal equals to या ट्रिपल इक्वल्स टू, यहाँ पे मैं बाय डिफ़ॉल्ट क्या रखूँगा, यहाँ पर let's say शुरू में मेरा let status equal to unapproved रहेगा, ठीक है। अनअप्रूव्ड का स्पेलिंग ओके let. इसके बाद मैं कोई नया वेरिएबल Create नहीं कर रहा, मैं इसी वेरिएबल को रेफ़र कर रहा जो आउटर स्कोप में है। आपको पता है मैं यहाँ पे क्या कर रहा, यहाँ पे मैं टॉगल करना चाह रहा हूँ। ये ऑलरेडी मैंने नोट मॉडल में आप देख सकते हो हमने किया था, नोट नहीं I guess, हाँ नोट में ही। तो अप्रूव में आप देखोगे मैंने क्या किया, स्टेटस अनअप्रूव्ड था और अगर मेरा स्टेटस अनअप्रूव्ड है तो स्टेटस अप्रूव्ड हो जाता है। यही चीज़ मैं यहाँ पे करने वाला हूँ। तो काइंड ऑफ मैं टॉगल कर रहा हूँ एडमिन में। अभी यहाँ पे मैं क्या चेक करूँगा, जो भी मेरा नोट आ रहा है उसका स्टेटस अगर इक्वल इक्वल टू क्या है, अनअप्रूव्ड है, तो क्या हो जाए, स्टेटस मेरा अप्रूव्ड हो जाए। बस इतना ही करना है, ठीक है। अब ये जो स्टेटस अप्रूव्ड हो जाए, इसके बाद मैं क्या करूँगा, इस note dot status equal to status कर दूंगा, ओके ऐसे। तो अगर ये नहीं है तो फिर क्या, यही सेट होगा, तो दो, दोनों में इसको एक सेट होगा। तो मैं कुछ ऐसा कर रहा हूँ। इसके बाद मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इसी के बाद अंडरस्कोर नोट डॉट सेव कर दूंगा बस, और इसको मैं रिटर्न कर देता हूँ। फिर मैं यहाँ पे इसको चेंज कर सकता हूँ then block. तो मैं ये then block सीधा यहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ। इसको मैं कॉपी किया और मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ और इसको अनकमेंट कर देता हूँ और नीचे से ये कोड हटा दूँगा, राइट। तो ये हो गया। अब यहाँ पे सब कुछ सही काम कर रहा है, राइट। यहाँ पे मैं रिटर्न कर रहा ये नोट कंसोल डॉट लॉग हटा देते हैं।
इसको देखते ही काम कर रहा है कि नहीं। सो, मैंने क्या किया, जो भी नोट आ रहा है ये यहाँ पे आपको पता है कि जो नोट के ऊपर मैं ऐसा किस लिए कर पा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे मुझे Mongoose ऑब्जेक्ट मिल रहा है। ओके, तो let's see काम कर रहा है कि नहीं। मैं अप्रूव करूँगा, ओके हो गया, वापस टॉगल कर सकते। तो अभी देखिए अभी कुछ नहीं दिख रहा, अगर मैं अप्रूव करूँगा तो जो जिसका रहेगा उसका यहाँ पे दिख जाएगा। ठीक है, तो ये काम कर रहा है और ये चीज़ पेंडिंग थी। इसके बाद हम थोड़ा कोड क्लीन अप कर लेते हैं। हमें यहाँ पे कनेक्शन नहीं चाहिए, इसको हम Delete कर लेंगे। एक बार देख लेते हैं अपना कुछ ब्रेक तो नहीं हो रहा। ओके, सबसे नीचे, ओके अभी तक नहीं हो रहा, रिफ्रेश करके देख लेते हैं, नहीं हो रहा। कंसोल पे एरर आ जाता नहीं तो। और अगर आपको कहीं रेफरेंस मिले तो सीधा आप हटा सकते हो क्योंकि ये यूज़ में नहीं है अब अपना कनेक्शन। और यहाँ पे अब इस कोड को भी हटा सकते क्योंकि जस्ट रेफरेंस के लिए हमने रखा था, ये हमारा खुद से Create किया हुआ मॉडल था। अब हम यूज़ कर रहे हैं Mongoose, तो उसको यूज़ करके हम अपने मॉडल को Create कर रहे हैं। सेम गोज़ फॉर यूज़र, यहाँ पे भी कुछ नहीं है, तो अभी एग्जैक्टली सही काम कर रहा है। थोड़ा और इसके बारे में बात कर लेते हैं, रिलेशन के बारे में। Let's say कि मैं जो यहाँ डेटा दिखा रहा हूँ यहाँ पे, ये जिसने पोस्ट किया उसके बारे में थोड़ा डिटेल देना चाहता हूँ, जैसे ऑथर बाय या सॉरी पोस्टेड बाय या ऑथर, उसका नाम देना चाहता हूँ। लेकिन हमारे डेटा में अगर आप देखोगे तो जो डेटा आ रहा है, एक बार कंसोल लॉग कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पे कंसोल लॉग कर लेता हूँ और इसको रिफ़्रेश करेंगे यहाँ पे, तो जो मुझे डेटा मिल रहा है, आईडी मिल रहा है, title, description, image U R L, status, user I D, right. अब कैसा है कि यूज़र आईडी में तो कोई डिटेल है नहीं, ऑथर का नाम यानी बेसिकली यूज़र का नाम या उसका ईमेल क्या है, यानी कि मुझे फिर इस, इस यूज़र आईडी को यूज़ करके एक और क्वेरी करना पड़ेगा यूज़र में और उसका डिटेल लाना पड़ेगा, राइट, ताकि उसके रिलेटेड डेटा आ सके। लेकिन यहाँ पे जब Mongoose use कर रहे हैं तो ऐसा करने की ज़रूरत नहीं। यहाँ पे मैं क्या करूँगा, डॉट पॉपुलेट, ठीक है। अब इसमें मैं क्या पास करूँगा, मैं चाहता हूँ कि जो मुझे डेटा मिल रहा है उसके साथ मैं जो यूज़र आईडी है उसका भी पूरा डिटेल लेते आऊँ, यानी कि ये यूज़र आईडी जो रेफरेंस होल्ड कर रहा है उसके रिगार्डिंग जो भी डेटा है लेते आऊँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या पास करूँगा, यूज़र आईडी, यानी मैं पॉपुलेट करना चाहता हूँ एक्स्ट्रा डेटा और मैं यहाँ पे पास कर रहा हूँ किसका, यूज़र आईडी के रिलेटेड। तो अब अगर मैं रिफ़्रेश करूँगा तो ये देखिए मुझे जो डेटा मिल रही है यहाँ पे I D, title, description, image U R L, status, उसके साथ यूज़र आईडी। अब सिर्फ ऑब्जेक्ट का टाइप नहीं आ रहा, ऑब्जेक्ट आईडी नहीं आ रही, उस ऑब्जेक्ट आईडी के रिगार्डिंग जो दूसरे कलेक्शन में डिटेल है वो कंप्लीट आ रहा है, आईडी, नेम, ईमेल, राइट। तो पॉपुलेट क्या करता है, पॉपुलेट बोलता है कि ठीक है आप जो भी डेटा मंगा रहे हो उसमें कोई ऐसा चीज़ है जो जिसको आप एक्सपेंड करना चाहते हो, जिसके रिगार्डिंग भी डेटा दिखना चाहते हो, तो मैंने बोला हाँ यूज़र आईडी, और यहाँ पे ऐसे काम कर रहा है। अब let's say मैं चाहता हूँ कि जो डेटा मंगा रहा हूँ मुझे उसमें टाइटल नहीं चाहिए, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, या फिर मैं चाहता हूँ कि मुझे टाइटल डिस्क्रिप्शन बस चाहिए और कुछ नहीं चाहिए, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट यूज़ कर सकता हूँ। मैं यहाँ पे क्या लिख रहा है, टाइटल, और यहाँ पे मैं डिस्क्रिप्शन, बस इतना ही दे रहा हूँ, ठीक है। और अगर मैं पेज रिफ्रेश करूँ तो मुझे क्या दिखेगा, ये देखिए, क्योंकि मैंने सिर्फ जो मंगाया वही आ रहा है। इसको वेरीफाई भी कर सकते हैं यहाँ पे। ये देखिए title, description, right. I D तो आएगा ही आएगा क्योंकि ये एक्सक्लूड नहीं करते तब तक कि नहीं हो सकता। तो डिस्क्रिप्शन और टाइटल आया, साथ में यूज़र आईडी आया, इमेज यूआरएल नहीं आया, राइट। और यूज़र आईडी आने का रीज़न क्या है, यहाँ पे आप उसको पॉपुलेट कर रहे हो वैसे भी। तो आपने देखा किस तरह आप एक्स्ट्रा डेटा को यूज़ कर सकते हो, किस तरह आप डेटा को सेलेक्ट कर सकते हो, मतलब पर्टिकुलर की को सेलेक्ट कर सकते हो। तो इस तरह आप यूज़ कर सकते हो यहाँ पे। वैसे यहाँ पे ज़रूरत नहीं है हमें यूज़र आईडी की, लेकिन हमें देखना था कि अगर let's say हमें एक्स्ट्रा डेटा चाहिए जो भी हमारे रेफरेंस है हमारे डॉक्यूमेंट में उसके रिगार्डिंग, तो कैसे करेंगे, तो उस केस में आप पॉपुलेट यूज़ करोगे। सो, ये था लास्ट वीडियो Mongoose के ऊपर। Thank you so much. I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा।